नेक्स्ट देखो क्या है, वीडियो को पॉज करें, पहले अच्छे से पढ़ें और थोड़ा लिखें, डेटा खुद से लिखें तो ज्यादा बढ़िया रहेगा, ठीक है। An instructor has question bank consisting 300 easy true false question, मतलब ट्रू फॉल्स क्वेश्चन जो है 300 इजी हैं और 200 डिफिकल्ट हैं, ठीक है। 500 easy multiple choice question, multiple choice question जो है वो 500 इजी है, 400 डिफिकल्ट है, ठीक है। If a question is selected at random from the question bank, what is the probability of easy question? यानी कि आपका जो ई है वो कहीं ना कहीं पता करना चाह रहा है कि इजी क्वेश्चन कितने हैं, समझ रहे हो कि इजी क्वेश्चन कितने हैं। ई हमारा है इजी क्वेश्चन। तो आप बताओ अगर नंबर ऑफ ई की बात करूं कि ई में कितने एलिमेंट होंगे या कितना आउटकम होगा, ई का मतलब है इजी क्वेश्चन। तो इजी क्वेश्चन कितने हैं, देखो ई इधर लिखा है, ई इधर, यानी कि 300 और ये 500, यानी 800 हमारे पास इजी क्वेश्चन है, ठीक है। अच्छा, गिवन क्या है, गिवन दैट ये एफ होता है, ये एफ है, क्या है, multiple choice question. तो multiple choice question कितने हैं, वो ये है 500 और ये 400, यानी ये 900 है भाई, ये कितने हैं, 900 है भाई। Multiple choice question कितने हैं, 5 4। अब लेकिन फॉर्मूला है हमारा ई स्लैश एफ हमें निकालना है, तो उसका तो फॉर्मूला है E, N E intersection F upon N F. तो इसमें एन एफ तो हमें साफ साफ दिख रहा है 900 है, लेकिन प्रॉब्लम है कि ये एन ई इंटरसेक्शन एफ कैसे लें और इन दोनों में कॉमन कैसे लें। अब ऐसे कॉमन थोड़ी लोगे, अच्छा एक जीरो, अच्छा एक जीरो, दो जीरो कॉमन है, <laughs> ऐसे तो नहीं लोगे क्योंकि अब आपको इसका मतलब समझना पड़ेगा कि ई इंटरसेक्शन एफ का मतलब क्या हुआ। पहले ये लिखेंगे, उसके बाद उसके आउटकम लिखेंगे। देखो ई का मतलब था, ई का मतलब था इजी क्वेश्चन, और एफ का मतलब अगर मैंने नहीं लिखा तो लिख देता हूं, एफ का मतलब था जो गिवन था multiple choice question. तो अगर ई का मतलब है इजी क्वेश्चन और एफ का मतलब है multiple choice question, तो अगर इनका कॉमन देखें तो क्या होगा, कॉमन होगा multiple choice easy question. क्या हो जाएगा, multiple choice question, वो भी कैसे, इजी, यही तो होगा भाई। ई और एफ में कॉमन देखना है ना, तो भाई इजी चीज दोनों में आ रही है, समझ रहे हो, मतलब इसमें इजी चाहिए। देखो हमारे पास एमसीक्यू में इजी भी है और डिफिकल्ट भी है, जिसमें ई जो है वो इजी क्वेश्चन को रिप्रेजेंट कर रहा है और एफ रिप्रेजेंट कर रहा है multiple choice question को, ठीक है। तो कहीं ना कहीं हमें जो चाहिए होगा वो कॉमन की अगर मैं बात करूं तो कॉमन में एक तो multiple choice भी होना चाहिए, अब multiple choice में इजी का ऑप्शन है तो कॉमन क्या होगा? Easy multiple choice question, multiple choice question हो इजी हो, तो आप बताओ multiple choice question और इजी कितने हैं? 500। तो अगर मुझसे कोई बोले एन ई इंटरसेक्शन एफ, वो कितना होगा? 500 होगा। लैंग्वेज को फिर से पढ़ना, समझ में आ जाएगा। तो यहाँ 500, दो जीरो कट गया तो आंसर आ जाएगा फाइव बाई नाइन। आया इसमें, ठीक है। वीडियो को पॉज करो, लैंग्वेज पढ़ो। आपको ई बोला था इजी क्वेश्चन है, एफ बोला था multiple choice question है, तो नीचे तो आ गया 900, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं थी। ई इंटरसेक्शन एफ का मतलब ये हो जाएगा कि जो multiple choice question है वो इजी होने चाहिए, क्योंकि ई में इजी है। तो multiple choice question जो इजी है वो कितने हो गए? 500, ठीक है, नोट करो इसको।